हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आई टू स्टेटिंग पर। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं क्लास ट्वेल्थ राजनीति के कुछ वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस, जो कि आपके पेपर की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो के अंत तक बने रहे। हम कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखने वाले हैं जो कि आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे। इससे अगली वाली वीडियो में हम कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चन लाएंगे जो कि आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि आपको पेपर में देखने को मिल सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सही विकल्प चुनकर लिखिए। आपको पहला क्वेश्चन आपका सही विकल्प पर आएगा, शॉक थेरेपी कब अपनाई जा गई थी? तो आपको पता होगा शॉक थेरेपी क्या होता है। तो शॉक थेरेपी होता है आघात पहुंचाकर उपचार करना। आपको पता होगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसका आंसर भी कर लें। क्वेश्चन पे पूछा जाता है शॉक थेरेपी से क्या क्या आशय है, शॉक थेरेपी क्या होती है, तो इसका इसका अर्थ क्या होता है। तो शॉक थेरेपी होता है आघात पहुंचाकर उपचार करना। तो इसका आंसर भी हम देखेंगे। पहले हम कुछ क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर इनके आंसर्स देखने वाले हैं। शॉक थेरेपी कब अपनाई गई थी? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका शाह वाला 1990 में। इसका आंसर सही रहेगा 1990 में। और कई बार आपको आपकी जो गाइड होती हैं उनमें गलत भी दिया जाता है, तो आप एक बार चे, चेक जरूर कर लें इन्हें। संपूर्ण विश्व में साम्यवाद के प्रेरणा स्रोत थे। तो साम्यवाद के प्रेरणा स्रोत कौन थे? तो यहाँ पे दिया गया है आपका, इसका हो जाएगा लेनिन। ये बी हो जाएगा इसका आंसर, पहले का था उन्नीस सौ नब्बे। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सोवियत संघ का विघटन कब हुआ था? सोवियत संघ का पतन कब हुआ था, या हम कह सकते हैं विघटन कब हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका उन्नीस सौ तिरानवे में। वर्तमान में यूरोपियन संघ की सदस्य सदस्य संख्या है, तो कितनी सदस्य संख्या रहेगी आपकी? इसका भी आपका आंसर हो जाएगा, इसका हो जाएगा दा सत्ताईस हो जाएगा इसका आंसर। वर्तमान में यूरोपियन संघ की सदस्य संख्या सत्ताईस है। बाजार स्टालिन क्या है? तो इसका आंसर हो जाएगा आपका मिश्रित अर्थव्यवस्था होती है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन रहेगा जो कि है 31 जनवरी 2020 में किस सदस्य ने यूरोपीय यूनियन की सदस्यता छोड़ दी थी? तो ये हो जाएगा आपका ब्रिटेन ने। 31 जनवरी 2020 में आपसे इस प्रकार भी क्वेश्चन पूछा जाता है, जा सकता है कि ब्रिटेन ने यूरोपीय यूनियन की सदस्यता कब छोड़ी थी, डेट पूछ सकते हैं। तो 31 जनवरी 2020 में आप याद रखें। तो चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं जो कि है रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। भारत में नई आर्थिक नीति अपनाई गई थी, तो उन्नीस सौ इक्यानवे में अपनाई गई थी दोस्तों। उन्नीस सौ इक्यानवे में भारत ने नई आर्थिक नीति अपनाई थी। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बहुत अच्छे क्वेश्चन आपसे यहाँ से पूछे जाते हैं, भारत में नई आर्थिक नीति क्यों अपनाई गई थी, तो इस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं। आप इन्हें कि एक बार सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आप देख लें। अगर आप वीडियो इसकी वीडियो चाहते हो कि आपके वो सब्जेक्टिव क्वेश्चन मतलब लघु उत्तरीय, अति अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन और दीर्घ उत्तरीय क्वेश्चन आपको चाहिए, तो उस पर भी आपको वीडियो बना दूंगी मैं, आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। वैश्वीकरण को बढ़ावा देने में किसकी प्रमुख भूमिका रही है? तो इसमें हो जाएगा प्रौद्योगिकी की। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन आता है जो कि है विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई थी तो उन्नीस सौ पंचानवे में विश्व व्यापार संगठन की स्थापना हुई थी। ये आप डेट याद रखें, कंफ्यूज ना हो, डेट आप अच्छे से पढ़ें। द्रविड़ मुनेत्र कड़गम एक पार्टी थी जो जो कि एक क्षेत्रीय पार्टी थी। इसके बाद आपका अगला हो जाएगा भारत के पहले गवर्नर जनरल थे तो सी राज राजगोपालचारी थे। इसके बाद आपको ये पांचवा क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, हर बार पूछा जाता है, एक शब्द में उत्तर आते हैं वहाँ भी आपसे पूछा जाता है। भारत के पहले गवर्नर जनरल जो कि सी राजगोपालचारी थे। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन रहेगा जो कि है जब कई राजनीतिक दल मिलकर सरकार बनाते हैं तो उसे कहते हैं गठबंधन की सरकार कहते हैं, आप सभी लोग जानते हैं। या आपका ये इस प्रकार से क्वेश्चन भी बनता है, गठबंधन की सरकार किसे कहती हैं, या किस प्रकार होती है, तो इस प्रकार से क्वेश्चन आते हैं, आप इनके आंसर भी पढ़ लें एक बार। सत्य सत्य बताइए आपका अगला क्वेश्चन है जो कि है भारत चीन युद्ध 1965 में हुआ था, तो आपको ये सत्य है, भारत और चीन का युद्ध 1965 में हुआ था। भारत पाकिस्तान युद्ध उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था, ये भी सत्य है। भारत और पाकिस्तान का युद्ध उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। ताशकंद समझौता उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था, नहीं हुआ क्योंकि ताशकंद समझौता युद्ध भी उन्नीस सौ इकहत्तर में हुआ था। ताशकंद ताशकंद समझौता एक समझौता था, लड़ाई होने के बावजूद समझौता कैसे हो सकता है, और उसी वर्ष तो ये नहीं है, असत्य हो जाएगा, सॉरी ये असत्य हो जाएगा। भारत पाक समझौता शिमला में हुआ था, तो ये भी सत्य है। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन रहेगा 2016 में भारत के राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी थे, तो ये भी आपका सत्य क्वेश्चन है। श्वेत क्रांति का संबंध दुग्ध उत्पादन से है, तो ये भी आपका सत्य हो जाएगा। दोस्तों आप क्रांति भी पढ़ लें, पीत क्रांति, श्वेत क्रांति, गुलाबी क्रांति, इस प्रकार से क्वेश्चन भी बहुत पूछे जाते हैं, तो आप उन्हें भी एक बार पढ़ लें। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन रहेगा जो कि है सही जोड़ी मिलाइए, तो आपका पहला यहाँ पे हो जाएगा सोवियत संघ, बर्लिन की दीवार, ग्लासनोस्ट, शॉक थेरेपी, ताशगन ताशकंद, डॉक्टर राधाकृष्णन, यूरोपीय संघ। यहाँ पे आपके दिए गए हैं आर्थिक मॉडल, राष्ट्रपति जो कि भारत के, यहाँ पे पंद्रह गणराज्य, उन्नीस सौ इकसठ, खुलेपन की नीति, उज्बेकिस्तान, पूर्वी यूरोपीय के देश। तो इस प्रकार से क्वेश्चन यहाँ पे दिए गए हैं, तो चलिए इनका आंसर देख लेते हैं। पहले का हो जाएगा आपका सोवियत संघ का हो जाएगा सी, जो कि पंद्रह गणराज्य से मिलकर बना था। सोवियत संघ में पंद्रह छोटे छोटे गण थे। इसके बाद आपका अगला क्वेश्चन हो जाएगा जो कि है आपका बर्लिन की दीवार, तो इसका आपका डी हो जाएगा उन्नीस सौ इकसठ में बर्लिन की दीवार गिरी थी। ग्लासनोस्त हो जाएगा यहाँ पे सी का हो जाएगा आपका खुलेपन की नीति, खुलेपन की यहाँ पे नीति हो जाएगी। इसके बाद आपका रहेगा शॉक थेरेपी, तो इसका ये ये हो जाएगा आर्थिक मॉडल था एक शॉक थेरेपी। ताशकंद एक समझौता था जो कि यहाँ पे उज्बेकिस्तान लिखा है। डॉक्टर राधाकृष्णन तो यहाँ पे हो जाएगा आपका राष्ट्रपति थे भारत के। इसके बाद यूरोपीय संघ, तो पूर्वी यूरोप के देशों को यूरोपीय संघ कहा जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो यहाँ पे दिए गए हैं, एक वाक्य में उत्तर दीजिए। तो यहाँ पे है सी डब्ल्यू सी संधि पर हस्ताक्षर किए थे? एक सौ इक्यासी देशों ने किए थे। रवाड़ा जंग सॉरी, रवाड़ा जन संगठन कब हुआ? तो 1990 में हुआ। विश्व की जनसंख्या लगभग है सात अरब है। सी टी बी टी की स्थापना हुई थी उन्नीस सौ छियानवे में हुई थी। इसके बाद रहेगा भारत में कौन कौन से बांध विरोधी आंदोलन चलाए? नर्मदा और एक मिनट, नर्मदा और टेहरी बांध। इसके बाद आपका अगला रहेगा किमिट्स टू गोत नामक पुस्तक किसने प्रकाशित की थी? क्लब आफूरोम ने की थी। चिपको आंदोलन की प्रवर्तक कौन थी? सुंदरलाल बहुगुणा थी। आपको यह क्वेश्चन याद रखना है, ये भी बहुत बार पूछा जाता है। चिपको आंदोलन के प्रवर्तक थे सुंदरलाल बहुगुणा। तो आपके कुछ क्वेश्चन थी जो कि वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन थी, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है पेपर की दृष्टि से। आपको बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिल सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि अगली आने वाली अगली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर करें। दोस्तों अगली वीडियो हमारे कुछ अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन पे लाने वाले हम, और इसके बाद लघु उत्तरीय क्वेश्चन करेंगे हम, कुछ टॉप टेन या टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन हम लाने वाले हैं। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद।